नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका न्यूज Bihar के यूट्यूब चैनल Bharat Live में। Bihar की राजनीति को लेकर के एक तरफ जहां सरगर्मी तेज हो गई है, वहीं NDA में बहुत सारे दल शामिल हैं। देश स्तर की बात करें तो NDA में 18-19 दल, क्षेत्रीय दल शामिल हैं और उसमें से एक प्रमुख दल हुआ करता था शिवसेना। शिवसेना के साथ NDA की खटपट चल रही है और तब से शुरू है जब से 2014 में लोकसभा का चुनाव हुआ और NDA के तहत काम करने वाली या उसके साथ जुड़ करके हर बात को लेकर के एक लंबे समय से साथ चलने वाली शिवसेना ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया। स्थिति यहां तक आ गई कि शिवसेना के जो लोग थे वो अलग खेमे में बट गए। इसके साथ ही उद्धव ठाकरे जो कि शिवसेना प्रमुख हैं, वो narendra modi और उनकी सरकार के साथ और उनके काम पर लगातार आरोप प्रत्यारोप भी शुरू कर दिए। इतना ही नहीं, विपक्षी खेमे में भी उन्होंने अपने आप को साथ खड़ा रखा। इस बात को लेकर के जब महाराष्ट्र में चुनाव हुआ तो महाराष्ट्र में भी दोनों अलग-अलग चुनाव लड़े और स्थिति ये हुई कि भारतीय जनता पार्टी को वहां की जनता ने प्राथमिकता दी। भारतीय जनता पार्टी की अभी सरकार है, हालांकि NDA की तरफ से लगातार ये प्रयास किया जाता रहा है कि शिवसेना NDA का हिस्सा बना रहे, लेकिन मातोश्री जो कि शिवसेना का प्रमुख स्थान माना जाता है और बाला साहब ठाकरे के समय से ही मातोश्री से ही सारे फैसले हुआ करते थे। इन तीन सालों में कई बार भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह भी मातोश्री होकर के आए हैं, लेकिन बात नहीं बनी। अब स्थिति यह है कि जैसा कि कल हमने आपको Bihar प्रदेश अध्यक्ष शिवसेना के कौशलेंद्र शर्मा से आपकी रूबरू करवाया था, उनसे बात हमने किया था और जो ताजा घटनाक्रम है और राजनीतिक बयानबाजी शुरू हो गई है, चर्चाएं शुरू हो गई हैं, उस चर्चा में एक चर्चा ये थी कि NDA का हिस्सा फिर से बन सकती है शिवसेना। जदयू के उपाध्यक्ष और पुराने राजनीतिक स्ट्रेटजिस्ट प्रशांत किशोर मातोश्री गए थे और उद्धव ठाकरे से उन्होंने मुलाकात किया था। इसे राजनीतिक चश्मे से देखा जा रहा था, पर जब बात सामने आई तो इस बात का खुलासा Bihar में आकर के प्रशांत किशोर ने किया कि वो आम मुलाकात के तहत गए हुए थे और NDA का चूंकि हिस्सा लंबे समय तक शिवसेना रही है, इसलिए मिलना जुलना होते रहता है। ये भी बात सामने आई थी कि शिवसेना के लिए स्ट्रेटजी बनाएंगे प्रशांत किशोर, लेकिन प्रशांत किशोर ने इससे भी इनकार कर दिया। अब स्थिति यह है कि भारतीय जनता पार्टी के तरफ से इस बात की घोषणा की गई है, एक बयान आया है जो काफी सुर्खियों में है कि अब मातोश्री जाकर के भारतीय जनता पार्टी शिवसेना के साथ किसी भी तरह का कोई बात नहीं करेगी, न ही केंद्रीय नेतृत्व अब शिवसेना के साथ मातोश्री तक का सफर करेगा। केंद्रीय नेतृत्व को इससे बिल्कुल अलग रखा गया है। अगर बात होगी भी तो महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी के जो क्षेत्रीय लोग हैं, जो महाराष्ट्र के भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, वो जाकर के बातचीत करेंगे। अब स्थिति ये है कि एक तरफ जहां कौशलेंद्र शर्मा ने इस बात को स्पष्ट रूप से कह दिया है कि वो सभी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, Bihar के भी 40 सीटों पर और देश स्तर पर भी जहां जहां उनका वर्चस्व है, वो जानते हैं कि हमारा चुनाव लड़ना जरूरी है, वो चुनाव सभी सीटों पर लड़ेंगे, कोई समझौता किसी के साथ, खास करके NDA के साथ नहीं होगा। उन्होंने ये भी कहा था कि अब पुरानी NDA नहीं रह गई है, अगर NDA अटल बिहारी वाजपेयी के रास्ते पर चलना शुरू कर दे और उनके द्वारा तय नियमों के हिसाब से चले तो वो सोच सकते हैं, और इन सबके लिए अधिकृत उद्धव ठाकरे जी हैं। उन्होंने ये भी कहा था कि Bharatiya Janata party private limited company की तरह चल रही है, वो राजनीतिक दल अब नहीं रही। इन सब बातों को लेकर के चुनाव से पूर्व शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी के बीच में इस तरह की बातें जो चल रही हैं वो काफी हो सकता है कि आने वाले चुनाव में प्रभावित करें। भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना का गठजोड़ काफी लंबे समय से चलता आ रहा है और दोनों ने मिलकर भारतीय राजनीति में एक साथ चलने का एक अलग तरह का मुकाम और प्रयास किया था, जिसकी सफलता भी उन्हें मिली थी। समान विचारधारा वाले दोनों दल माने जाते थे, लेकिन चुनाव से पहले एक तरफ जहां शिवसेना ने सभी सीटों पर लड़ने का ताल ठोका है और यह भी कह दिया है कि NDA के साथ उनका कोई संबंध नहीं होगा, वहीं अब भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भी इस तरह का बयान आना कि वो मातोश्री जाकर कोई भी समझौता नहीं करेंगे, काफी अहमियत रखता है। देखने वाली बात यह होगी कि 2019 के चुनाव में क्या शिवसेना और NDA विरोध के रूप में, विरोधी के रूप में एक दूसरे के सामने खड़े होंगे या फिर पुराने संबंध को जोड़ने की जो कवायद चल रही है उसमें सफलता मिलेगी।
अब चुनाव बहुत नज़दीक है और कम समय में क्या-क्या फैसले होते हैं देखने वाली बात होगी। जुड़े रहिए NewsBihar और Bharat Live के साथ। हम आपको हर खबर से रखने हैं, रखते हैं अपडेट। नमस्कार।
हमारे Facebook पेज को लाइक करें, Twitter पर फॉलो करें NewsBiharLive और साथ ही साथ हमारे Youtube चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।